जितने भी आप एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन फिल करते हो तो वहाँ पे फ़ोटो साइन या फिर जो अन्य डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनका एक फ़िक्स साइज़ आपसे मांगा जाता है कि आप इसी साइज़ के अंदर ये डॉक्यूमेंट इस साइट के ऊपर अपलोड करें। जैसे कि अगर आप पैन कार्ड अप्लाई करते हो या फिर पैन कार्ड में करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो तो वहाँ पे आपसे फ़ोटो और Signature का एक फॉर्मेट वहाँ पे दिया होता है कि आपका जो फ़ोटो है और साइन है इस फॉर्मेट के अंदर होना चाहिए, इतने डीपीआई और इतने साइज़ के अंदर होना चाहिए, तभी वो वहाँ पे अपलोड हो सकता है। और भी कोई भी फॉर्म जो आप भर रहे हो तो वहाँ पे आपसे एक फ़िक्स साइज़ मांगा जाता है और वो आप नहीं कर पाते या फिर आपसे क्वालिटी लॉस हो जाती है। तो आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आप बहुत ही आसानी से और अच्छी खासी क्वालिटी के अंदर फ़ोटो Signature या फिर किसी भी डॉक्यूमेंट का साइज़ आप कम कर पाओगे। तो यहाँ से आप फ़ोटोग्राफ, Signature, थंब इम्प्रेशन और सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट बिना कोई ऐप डाउनलोड किए या फिर बिना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए आप इस साइट को यूज़ कर सकते हो। तो इस साइट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। जैसे आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे फर्स्ट लिंक आपको इसका मिल जाएगा, या फिर आप photo resizer dot net slash editor search करेंगे तो आप इस वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। तो इस पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेंगे, click here to select file, maximum file size पच्चीस एम बी। आप पच्चीस एम बी, ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस एम बी साइज़ का फाइल जो है यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे चार स्टेप हैं वो आपको फॉलो करने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको आपकी फ़ोन ये गैलरी में ले जाएगा, वहाँ से आपको अपना डॉक्यूमेंट उठा लेना है जो भी आपको रिसाइज़ करना है। जैसे कि मैंने ये एक फ़ोटो उठा लिया है, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद भी आपकी इमेज फ़ाइल है या पीडीएफ फ़ाइल है तो दोनों ही फाइल आप यहाँ से रिसाइज़ कर सकते हो। जैसे कि हमारी फ़ाइल जो है वो इमेज फ़ाइल है। तो यहाँ पे पूछा जाएगा आपसे रिजोल्यूशन, तो रिजोल्यूशन में आपको ओरिजिनल रिजोल्यूशन रखना है, रिसाइज करना है, क्रॉप एंड रिसाइज करना है या फिर क्रॉप ओनली करना है। तो आपको क्रॉप एंड रिसाइज पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको विड्थ अपने डालनी है। जैसे कि अगर आप पैन कार्ड अप्लाई करते हो तो वहाँ आपसे बोला जाता है कि जो आपके विड्थ है वो ढाई होनी चाहिए, टू पॉइंट फाइव होनी चाहिए, और जो हाइट है वो थ्री पॉइंट फाइव होनी चाहिए। और ये जो पिक्सल में दिया हुआ है तो वो सेंटीमीटर में मांगते हैं। और जो डीपीआई है तो पैन कार्ड के अंदर जो डीपीआई है फ़ोटो का वो दो सौ मांगा जाता है। ऐसे ही जो भी आपसे डिमांड की जाए वो आपको यहाँ पे फिल करनी है। उसके बाद आपको फाइल साइज़ पे आना है। फाइल साइज़ पे आने के बाद आपको लिमिट साइज़ पे क्लिक करना है। आप कितना साइज़ चाहते हो, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि जो मेरी फ़ाइल है वो फिफ्टी के बी की हो जाए तो जेपीजी चाहिए या जेपीईजी चाहिए तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पे एडिट कर पाओगे कि जो भी आपकी फ़ोटो है ये एडिट हो जाएगी। तो डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करने के बाद ये एडिट हो चुकी है। उसके बाद आपको फिर नेक्स्ट पे आना है। नेक्स्ट पे आने के बाद आपकी जो फाइल है वो रिसाइज हो चुकी है। जैसे कि जो मेरी फ़ाइल थी वो बहुत बड़े साइज़ की थी, तो अभी ये हो चुकी है सिर्फ और सिर्फ अट्ठाईस पॉइंट सात के बी की। तो यहाँ से आपको डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है, तो ये फ़ाइल आपकी डाउनलोड हो जाएगी। तो देखिए क्वालिटी भी ठीक ठाक सही आ रही है, कोई कम नहीं हुई। तो आप यहाँ से इस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट्स को रिसाइज़ कर सकते हो। ये चार स्टेप फॉलो करके आप अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को रिसाइज़ यहाँ पे कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.